ही गाईज विल्कम बैक तो मैं चैनल और मैं हूं सुजाता तो दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करने जारी हूं कि कैसे आप हेर स्पा घर में ही कर सकते हो क्योंकि आपको पता है मार्केट में अगर आप हेर स्पा कराने जाओ तो हजार से पंद्रा सौ रुपे लगते हैं और घर में ही आप वो हेर स्पा जादा से जादा सौ ये दो सो रुपे में कर सकते हो आसानी से तो टाइमने लगाते वे शुरू करते हैं दोस्तों ये हेर स्पा वाला वीडियो तो पहले मैं अपने बालोंको वाउश कर लेती ही तो राड़ को मैंने अच्छे से बॉच कर लिया है बस एक चीज का धिल्व कर लें दोस्तों, उसके बाद जब आपके बाल हलके गीले हो को मतलब पूरी तरीके जैसे चूणे वाला पानी आपको नहीं रखना तो अब मुझे यूज़ करना है तो मैं इहाँ पर Mouse का यूज़ कर रही हूँ मेरे पे इसका भी है L'Oreal का भी है तो आपके पास जो भी है उसे यूज़ कर सकते हैं आपके पास यह भी नहीं है तो आप aloe vera gel ले लीजिए, तीन या चार चमज उतनी ही quantity में आप दही ले लीजिए और दोनों को अच्छे से mix कर लीजिए, इसमें थोड़ा साप coconut milk डाल दीजिए वो भी बहुत अच्छा आपके बालों को smooth और sign करेगा तो मैं अभी हापे mama earth का use करूँगी आज आप इसको आपको लगाना कैसे है, आपके बाल गीले है, बस इस तरीके से ये paste में है तो सबसे पहले अपने बालों को अच्छे से section में आप divide कर लीजिए तो ये वाला जो hair spray दोस्तों इसे मैं scalp में भी apply कर सकती हूँ तो इसे मैं पूरी तरह से अपनी जड़ों में लगाऊंगी अच्छे से क्योंकि ये काफी अच्छा और healthy है, आपके hair fall वगेरा को रोकने में help करता है तो मैं इसे काफी time से use कर रही हूँ तो आप इसे जड़ों में भी apply कर सकते हैं और length में भी तो बस आपको क्या करना है थोड़े थोड़े बाल लेने है और इस तरीके से लंबे खीशना है मतलब आपको state करने है अपने बाल थोड़े section में ही आपको लेना है ज़्यादा section में आपको नहीं लेना है बालों को थोड़ी थोड़ी मातरा में अपने बालों को लीजिए और इस तरीके से हैरिस्पा लगाने के बाद उसमें इस तरीके से आप इसे अपलाए करते जाएए तो पहले आप अपने बालों को दो section में divide कर लीजिए और इस थरीके से मैं अपने बालों में लगाती हूँ इस hair spa को दोस्तों आप महीने में दो बार आसानी से कर सकते हूँ यह आपके जो दो मुखे बाले है उसकी problem को दूर करता है आपके बालों को शाइन देता है और soft बनाता है तो जब मैं इसे पहले market में करवाती थी तो मुझे मतलब 1500 रुपे मुझे लग जाता था बट इससे अच्छा मैंने सोचा क्यों ना मैं 500 रुपे का एक box ही लेके आ जाओं और उसको मैं at least आराम से मेरा 5-6 बार hair response में हो जाता है तो बस आपको इसी तरह से लगाना है थोड़े थोड़े section लेके अपने बालों में बस ये धियान रखेगा कि आपके बाल गीले होने चाहिए अगर आप dry बालों में लगाओगे तो अच्छे से नहीं लगता तो इसलिए बाल गीला होने बहुत जरूरी है साती साथ आपके बाल धुले होने बहुत जरूरी है क्योंकि आप अगर गंदे बालों में लगाओगे तो वो इतने अच्छे से काम नहीं करता और इसलिए मैंने बालों को wash करा है और बालों को गीला रखा है तो इसी तरीके से मैं पूरे बालों में से अप्लाई कर लूँगी तो ये प्रॉपर तरीके से मैंने अपने बालों में लगा दिया है जो इसको मैंने जड़ में भी लगाया है क्योंकि ये 100% और्गैनिक है इसी लिए अगर जो केमिकल वाला होता शायद मैं जो दूसरा वाला यूस करती तो इसे मैं अपनी स्कालप में बिल्कुल नहीं लगाती तो इसे मैंने लगाया अब इसका जो तीसरा स्टैप है वो जना है आप जरने सकते हैं बाल्ते में लेतिमे लेरी ताओं का इस इसब्स करणी इस तरीके से कुई तो इसको थोडा से में निचोड स्कूद्स पर जादा ना लगे ये मेरे पूरे कपडों में ही लाना वे इस में ये को आप इन दूना नजर आ रहा अगा जहिए थी है यह प्रोसेस आपको कम से कम पाज बार करनी है अब यह हो गया तब तक आपको अपने बालों में रखना है जब तक यह जो पानी है इसका यह टावल है यह ठंडा ना हो जाए तो इस प्रोसेस को मैंने पांच बार कर लिया है दोस्तों अब आपको क्या करना है अपने बालों को वाश कर लेना है जब मैं अपने बालों को वाश करूंगे उसके बाद मैं सीधा आप से मिलती हूं और वाश करते टाइम आपको ध्यान यह रखना है कि कोई भी शैंपू व चुप हुआ है प्रपी को तो मैं आप पाखु हैं और मिपनी इस हो रहा जा क्यों पिसक्राँ अुर्य छा सफ भलाजया है कि अगर वह सालत है, तो एक क्रीम फाइवंड़ रूपीज की आती है शिक्स की आयगी जाए चाहिए आप यह लाड़ेल की ले लो चाहिए कोई भी उसमें आप एरांड और चार से पांच राराम से कर से कोई तो आपकी बालों की लेती हो पर अपर आप मेरे बालों को देख सकते हैं बिल्कुल बताईए कि वीडियो को कैसा लगा तो अब मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तर ले बाई टेक्या